नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजीव और आप देख रहे हैं BiharwalaRjv यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम ये बात करने वाले हैं जो रेलवे से ट्रेनिंग करना चाहते हैं, रेलवे कौशल विकास योजना के तहत जो ट्रेनिंग होता है इक्कीस दिन का, उसके लेके हम अपडेट लाएँ जो कि गोरखपुर का है, लखनऊ का है। दोनों वीडियो हम कवर करेंगे और वो दोनों का अपडेट हम देंगे कि कौन सा ट्रेड का वहाँ निकला हुआ है जो ट्रेनिंग आप करेंगे। इसमें सरकार कोई भी खर्च नहीं देती है, सब कुछ अपने खर्च करके आप ट्रेनिंग कर सकते हैं। ये बेनिफिट मिलता है प्राइवेट सेक्टर में, आप उसका फ़ायदा उठा सकते हैं, ग्रो कर सकते हैं। जिस भी ट्रेड से हैं आप उसका नॉलेज अच्छे तरीक़ा से रेलवे से ले सकते हैं। इसी के लिए ये ट्रेनिंग कराई जाती है प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के तहत। तो दोस्तों अभी हम चलते हैं, पूरा अपडेट आपको समझाते हैं। वीडियो के साथ बने रहें, चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अभी देखते हैं नॉर्थ ईस्टर्न रेलवे का जो है वेबसाइट ऑफिशियल, उस पर आए हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, सिंपल से यहाँ पर आप देखिए कि यहाँ पर आप देखिए लिखा हुआ है रेल कौशल विकास योजना। सिंपल से इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये खुल जाएगा। खुलेगा जैसे ही तो यहाँ पर आप देखिए कि ऊपर में लिखा हुआ है workshop training centre mechanical workshop Gorakhpur. उसको सिंपल से आपको डाउनलोड करना है। जैसे हम डाउनलोड करेंगे तो डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा। डाउनलोड इसको कर लेंगे, उसके बाद डाउनलोड जैसे ही करेंगे तो ये खुल जाएगा। उसके बाद खुलेगा, आपको हम पूरा समझाते हैं कि कौन कौन भर सकता है, कौन सा ट्रेड के लिए है। देखिए ये अभी हम डाउनलोड कर लिए हैं, इसको हम समझाते हैं। देखिए यहाँ रेल, यहाँ पे आप देखिए पूरा लिखा हुआ है वर्कशॉप ट्रेनिंग सेंटर गोरखपुर, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, रेल कौशल विकास योजना, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए notification of application of training in welder, यानी वेल्डर ट्रेड के लिए ये निकला हुआ है, जो कि 21 से 22 बैच का है, जिसमें first batch and second batch यानी दो बैच निकला है, उसमें आप ट्रेनिंग कर सकते हैं, जो कि 21 दिन का होता है। इसमें आपको क्या करना है, तीन सप्ताह का ये कोर्स होता है, जिसमें कि गर्ल्स एंड बॉयज़ दोनों अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आपका जो सिलेक्शन है वो टेंथ का मार्क्स पे होगा। टेंथ का जो मार्क्स है वो उसके ऊपर सिलेक्शन होगा। आईटीआई भी किए हुए हैं तो भी आप भर सकते हैं। आप जो जैसे आपका ट्रेड अगर वेल्डर है तो आप इससे करके आप नॉलेज ले सकते हैं रेलवे से, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस पर आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए क्वालिफिकेशन में आपको दिखाते हैं कि यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हाई स्कूल पास्ड, और इसमें एज जो होता है अठारह से पैंतीस वर्ष का जो भी है वो अप्लाई कर सकता है। इकतीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस तक उनका पैंतीस पूर्ण चाहिए, वो भर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए ये वेबसाइट से आप इस फॉर्म का इसको डाउनलोड करके फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद जब डाउनलोड कर लीजिएगा तो उसको आपको जो है वहाँ जाके, मतलब जो आपका ये training centre mechanical workshop Gorakhpur जो है वहाँ जाके आपको जमा करना होगा। ये नहीं कि बाय पोस्ट आप भेज दिए, नहीं, अपने से जाके आपको जमा करना होगा। इसमें यही करना है। उसके बाद इसमें आपको पूरा समझाते हैं कि यहाँ पे देखिए ट्रेड वेल्डर है, आप देख सकते हैं, इसमें बता दिए कि टेंथ पे होता है, अठारह से पैंतीस होना चाहिए एज। सिलेक्शन होगा आपका टेंथ का मेरिट पे। उसके बाद इसमें देखिए पचहत्तर परसेंट जो है, पचहत्तर परसेंट आपका अटेंडेंस होना चाहिए और रिजर्वेशन नहीं है इसमें। और ट्रेनिंग पीरियड जो है तीन वीक का है, ये आप समझ गए।
इसमें आपको क्या करना है कि इसके लिए आपको देखिए यहाँ पे आपको समझाते हैं, एक मिनट रुकिए। देखिए इसमें आपको क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट जो है देना है, उसमें आपको क्या करना है कि देखिए ये लिखा हुआ है, लिखा हुआ है it is mandatory to attach high school pass marksheet, यानी कि जो मार्कशीट है हाई स्कूल का वो देना है आपको। एक आईडी प्रूफ में आधार कार्ड दे सकते हैं या voter identity card, PAN card जो भी है वो आईडी आपको देना है। उसके बाद इसका जो फॉर्मेट है, फॉर्म को आपको वहीं से भर लेना है, इस ये वाला वेबसाइट पर जाके आपको फॉर्म भर लेना है। उसके बाद भर के उसको आ, ये सारा कुछ डाल के, फ़ोटो वगैरह हर चीज़ डाल के आपको इस ये पोस्ट पे देखिए यहाँ पे दिखा हुआ है कि interested application should submit their application to the following place workshop, यहाँ यहाँ पे लिखा हुआ है सेंटर मैकेनिकल वर्कशॉप गोरखपुर। यहाँ जाके आपको देखिए यहाँ लिखा हुआ है drop in the box keep for application in the off, मतलब ऑफिस में जाके आपको वहाँ पे ये आपको खुद से जाके जमा करना है। उसके बाद देखिए आपको समझाते हैं यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। अगर कोई तरह का आपका प्रॉब्लम है तो आप इस नंबर पे देखिए यहाँ नंबर दिया हुआ है, आप संपर्क कर सकते हैं और जानकारी ले सकते हैं। इसका लास्ट डेट है दस सितंबर दो दो हज़ार इक्कीस, यहाँ डेट दिया हुआ है। और फर्स्ट बैच जो है इसका बीस आपका पंद्रह को इसका मेरिट निकल जाएगा, ठीक है। पंद्रह सितंबर को आपका मेरिट निकल जाएगा सिलेक्शन का, वहीं पे नोटिस बोर्ड में मतलब आ जाएगा और आप वहाँ से देख सकते हैं। या फिर फॉर्म जब भरिएगा तो उसमें ईमेल और मोबाइल नंबर दीजिएगा, उस पर मैसेज आ जाएगा। यहाँ पे देखिए फर्स्ट बैच जो है 20 सितंबर से स्टार्ट हो जाएगा, जो कि 8 अक्टूबर तक चलेगा। फिर 18 अक्टूबर से एक बैच स्टार्ट होगा जो कि 5 नवंबर तक चलेगा, ये आप समझ सकते हैं। उसके बाद आपको बताते हैं कि फॉर्म सेम रहता है, कोई टफ नहीं रहता है, सारा प्रोसेस है जैसे पिछले वाला वीडियो में हम बताए थे वैसे ही फॉर्म भरना है, सारा डिटेल्स आपको डाल देना है। मैं वेल्डर ट्रेड वाले हैं, वेल्डर ट्रेड के लिए निकला हुआ है। तो इसमें अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि ट्रेनिंग के दौरान आपको कोई कॉस्ट मतलब फ़ी स्टाइपेंड वगैरह नहीं दिया जाएगा और आपका रहने का इंतजाम के लिए कुछ नहीं दिया जाएगा, फूडिंग कुछ भी आपको नहीं दिया जाएगा, ये आपको खुद से सब कुछ करना है। अब इसमें आपको दिखाते हैं ये फॉर्म है, उसका फॉर्मेट है, इसको आपको निकाल लेना है और भर के और जो डॉक्यूमेंट वाले बोले आपको वो ले जाके वहाँ पे आपको खुद से सबमिट करना है, मतलब कि जो आपका वहाँ पे दिया हुआ है वहाँ पे आपको जाके डाल देना है बॉक्स में, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आपको क्या करना है, देखिए एक फ़ोटो होना चाहिए, आपका नाम होना चाहिए, date of birth, father's name और कौन सा वेल्डर है आपका प्रेफरेंस यहाँ देना, और कौन सा बैच में आप करना चाहते हैं, जैसे फर्स्ट नहीं करना चाहते सेकंड, तो ये भी आप डाल सकते हैं। फ़ोन नंबर अपना दीजिएगा, ईमेल ज़रूर दीजिएगा और यहाँ पे अपना सिग्नेचर और सब कुछ करके उसके बाद जो है ये सारा कुछ करके आपको वहाँ पे जाके सबमिट कर देना है। तो अभी ये समझ गए, आप चलते हैं लखनऊ वाला पे, वहाँ आपको समझाते हैं। तो दोस्तों अभी हम खोल लिए हैं लखनऊ का जो इसको पीडीएफ को हम डाउनलोड कर लिए हैं। ये देखिए रेल कौशल विकास योजना का निकला हुआ है, यहाँ पे वेल्डिंग और आपका वेल्डिंग ट्रेड और इलेक्ट्रिशियन ट्रेड दोनों का निकला हुआ है। इक्कीस से बाईस इस मतलब कि जो ईयर है उसी का है, प्रथम एवं द्वितीय बैच यानी दो बैच का निकला हुआ है।
ये निकला हुआ है पर्यवेक्षक प्रशिक्षण केंद्र चारबाग लखनऊ में, लड़के एवं लड़कियां के लिए निकला हुआ है। तीन सप्ताह का ये ट्रेनिंग होता है कौशल विकास के योजना के तहत। उसके बाद इसमें आपका 25 लड़के का बैच बनेगा, इस तरह से आपका लिया जाएगा। हाई स्कूल पास होना चाहिए, टेंथ का मार्क्स पे आपका मेरिट बनेगा और 18 से 35 वर्ष है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद आपको क्या करना है, इसके वेबसाइट से आपको फॉर्म को मतलब कि डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद भर के आपको उसको इस पते पे जाके पहुंचाना होगा। उसमें हाई स्कूल का मार्कशीट होना चाहिए और एक आईडी कार्ड होना चाहिए, voter identity card, Aadhaar card, कोई भी इसमें से एक आईडी कार्ड उसमें देना है। और ये सब कुछ ले जाके आपको यहाँ पे जाके आपको जमा करना होगा। उसके बाद क्या करना है, इसके बाद जमा कर दीजिएगा। उसके बाद आपका जो है इसका लास्ट डेट है चार सितंबर तक, अगर चार सितंबर के बाद नहीं भर सकते। उसके बाद इसका जो रिजल्ट है ग्यारह सितंबर को आ जाएगा, ग्यारह सितंबर को आ जाएगा। उसका जो बैच है आपका बीस सितंबर से स्टार्ट होगा, नौ अक्टूबर तक एक बैच चलेगा। फिर उसके बाद आपका अठारह अक्टूबर से लेके ग्यारह नवंबर तक एक बैच चलेगा। तो आप समझ गए, यहाँ पे जो भी टेंथ पास हैं वो भर सकते हैं, आईटीआई पास भी हैं तो वो भर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, आप अगर नॉलेज लेना चाहते हैं अपने ट्रेड में तो आप यहाँ से ट्रेनिंग ले सकते हैं और रेलवे से, और आप अपना जो है अपना जो भी ट्रेड में आप आईटीआई किए हैं या फिर अगर टेंथ पास ही हैं और इससे करना चाहते हैं तो आपको नॉलेज मिलेगा और प्राइवेट सेक्टर में आप इन फ्यूचर जो है आप ग्रो कर सकते हैं। इस वजह से आप यहाँ से ट्रेनिंग कर सकते हैं। इस मायने से जो नज़दीक के हैं, मतलब जो आप गोरखपुर से हैं या लखनऊ से हैं, वो भरिए, क्योंकि इसमें खर्च जो भी होगा वो आपको देगा नहीं सरकार, कोई भी सरकार आपको देगी नहीं। तो ये सब कुछ खुद से आपको करना है, इसलिए दूर वाले नहीं भरे, सब जगह ये फॉर्म निकल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी हम फॉर्म को दिखाते हैं। तो दोस्तों अभी हम देखिए फॉर्म को वहीं से डाउनलोड कर लिए हैं, बैक गए, अभी हम दिखाते हैं, उसको दिखा देंगे कहाँ से डाउनलोड किए। सिंपल से यहाँ पे अभी आपको क्या करना है कि यहाँ पे आपको फ़ोटो एक चिपका देना है, अपना नाम देना है, डेट ऑफ बर्थ दे देना है, पिताजी का नाम दे देना है, पिताजी की वेबसाइट डाल देना है, प्रशिक्षण में कौन सा ट्रेड आप चुनना चाहते हैं, फिर वेल्डर, इलेक्ट्रीशियन, जो भी आप चाहते हैं वो, और यहाँ मैट्रिकुलेशन का जो अंक आया हुआ है वो डाल देना है, अपना पता डाल देना है, फ़ोन नंबर और ईमेल ये दोनों जरूर मेंशन कीजिए, क्योंकि जैसे ही रिजल्ट आएगा तो आपको इसके थ्रू भी आपको पता चल जाएगा। ये सब कुछ करने के बाद आपको वहीं पे ये फॉर्म को निकाल लेना है, पीडीएफ को डाउनलोड करके आपको जीरोक्स निकाल लेना है, मतलब उसका, उसके बाद आपको भर के और वो दोनों चीज़ करके आपको वही पोस्ट पे आपको जाके पहुंचाना होगा खुद से। तो निश्चित ही आप समझ गए होंगे। बैक जाते हैं तो अब देखिए यहीं से आपको डाउनलोड करना है एप्लीकेशन फॉर्म। आप देख सकते हैं यहाँ पे फॉर्म है, यहाँ पे फॉर्म है और ये इंस्ट्रक्शन है कि क्या क्या इसमें ले जाना है। उसके बाद आपको वहाँ जाके ये अप्लाई खुद से जाके बॉक्स में जमा करना है, रिजल्ट आएगा आपको खुद से पता चलेगा। तो निश्चित ही आप देख लेंगे कि अगर आप रेलवे से रेलवे कौशल विकास योजना के तहत, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के तहत अगर ट्रेनिंग करना चाहते हैं इक्कीस दिन का, कुछ अच्छा नॉलेज को अपना इंप्रूव करना चाहते हैं, या फिर रेलवे से इसके इसको करने के बाद एक रेलवे से आपको ये दिया जाएगा एक्सपीरियंस टाइप से या सर्टिफिकेट, जो कि प्राइवेट सेक्टर में आपका हेल्प कर सकता है, बेनिफिट कर सकता है। तो जो भी भाई लोग इंटरेस्टेड हैं, जो नज़दीक हैं वही करिए, दूर का नहीं करिए क्योंकि ज़्यादा खर्च पड़ेगा। जो नज़दीक के हैं वहाँ से वो कर सकते हैं, दूर के हैं वो सब जगह पूरे भारत में निकल रहा है, हर जगह निकल रहा है, तो वो वहाँ भी निकलेगा कुछ दिन में, अगर नहीं निकला है तो वहाँ भी कर लीजिएगा, लेकिन जो नज़दीक हैं वही कीजिए, हम तो यही सलाह देंगे। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।